हम सबी अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। कुछ लोगों के पास सक्सेस अचीव करने के लिए उनका टेलेंट होता है। और कुछ लोग अपने लुक्स और होबीस की वज़ा से फिमास हो जाते हैं। लेकिन कुछ लोग दुनिया में ऐसे भी मुझूद हैं जिनके पास सुपरनेशनल पावर्स है। आपने बिल्कुल ठीक सुना। सुपरनेशनल पावर्स। सुपरनेशनल पावर्स सुफ मुविज में ही नहीं होती। ये पावर कुछ लोगों के पास असल जिन्दगी में भी होती है आज हम कुछ ऐसा ही लोगों के बारे में बात करने वाले हैं जिन्होंने अपने अनोखे उनर से पुरी दुनिया को हिरान कर दिया नमबर फाइफ ब्राइन शौ ब्राइन शौ 37 यर्स के एक स्ट्रॉंगमें है जो कि अमेरीका में रहते हैं ब्राइन पावर लिफ्टिंग में जाईग इंटर के नाम से भी ठाने जाते हैं क्योंकि उन्होंने स्ट्रॉंगमें टाइडल को कई बार जिता है उन्होंने कुछ ही दिनों पहले स्टॉन्स को उठाने का एक बहुत पुरान रिकॉर्ड तोड़ा जब उन्होंने 330 किलोग्राम से भरी पत्थरों को उठा कर पूल की चुड़ाई को पार किया इससे पहले ये रिकॉर्ड डोनल्ड देनी के नाम पर था जो कि उन्होंने 1860 में बनाया था उसके बाद से सेकड़ों लोगों ने ये रिकॉर्ड तोड़ने की कोशिश की जिसमें कई फिमेस भी शामिल थी लेकिन ब्रायन ने सरिफ इन पत्थरों को उठाया ही नहीं बलकि उन पत्थरों को उठाकर पुराना रिकॉर्ड के मुकाबल ज़्यार डिस्टेंस दे की इसी वज़ा से वो कई स्ट्रॉंग मेन और फिटनेस फैंस के रॉल मॉडल है नमबर फोर टेरेसा वाइडनर हर इंसान का अपना एक अलग टेस्ट होता है किसी को जंग फूट पसंद होता है तो किसी को नॉर्मल खाना पसंद होता है लेकिन बेटफोर्ट सिट्डे की यह वोमन एक बहुत ही अजीब डिश खाने की शोक नहीं है क्यूंकि उन्हें पत्थर खाने का शोक है वो कभी भी पत्थर खाना मिस नहीं करती टेटेसा ने पत्थर खाने की शुरुवात कई सालों पहले की थी पहले उन्हें पत्थरों की स्मेल बहुत पुसंद थी लेकिन बाद में उन्हें उससे खाने की कुशिश की जिसके बाद से पत्थर उनके खाने का एक हिस्ता बन गए डॉक्टर्स में बताये कि इस woman को एक eating disorder है जिसका नाम GFACIA है जिसकी बज़ा सुन्या पत्तर खाने से भी कोई side effect नहीं होता लेकिन आप इससे कभी try मत करना अगर आप इस छोटी बच्चे को ड्रम बजाते हुए देखो गए तो आपको अपनी आँखो पर यकिन नहीं होगा इस लड़की ने God Talent शोव में सारी audience और judges को हिरान करकर रख दिया जब इसने God Talent के grand finalे में अपना performance दिखाया जोहिन बहुत complex rhythm भी बजा लेती है जिसे बड़े-बड़े experts को बजाने में भी problem होती है जोहिन ने drum बजाना बहुत कम इज में शुरू कर दिया था जब वो छोटी थी तब वो toy drum set पर drum बजाया करती थी जिसे देखकर उनके parents को जल्दी यह इसास हो गया कि यह सिर्फ एक hobby नहीं है इसलिए उन्होंने जोहेन को स्रिफ साथ साल के उमर में ही real drum kit दिला दी थी और इसके कुछी टाइम बाद वो इतना अच्छा drum बजाना लगी जितना कि professional drummers सालों के experience के बाद भी नहीं बजा पाते और आज वो अपने new band के साथ पूरी दुनिया में perform करती है अगर आप कभी किसी dictionary को अचानक से किसी भी random page से खोलो गए तो आपको कुछ ऐसे words देखने को मिलेंगे जो शायद आपने कभी नहीं देखे होंगे और यहां तक कि कुछ words तो इतने कठीन होते हैं कि उन्हें pronounce करना भी मुश्किल हो जाता है दुनिया के कई entries में इसके लिए एक special competition भी होता है जिसका नाम spelling भी है यहां पर लोगों को कई कर्ठीन words प्रणाउंस करने के लिए दिये जाते हैं लेकिन यह इतना असन नहीं होता जितना यह लग रहा है यह आदमें English language की किसी भी word की spelling बता सकता है वो भी बिल्कुल करेक्ट चाहे वो spelling कितनी भी लंबी हो या कितनी भी मुश्किल हो नमबर वन Monk from Thailand वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक दो knowledge book चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे और पास में इस बिलागन को भी क्लिक कर लेना ताकि हमारी वीडियो की notifications आपको मिलती रहे ये बात तो हर को ही जानता है कि meditation करने से हमें spiritual powers मिलती है लेकिन ऐसा कुछ आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा ऐसा माना जाता है कि कभी कभी meditation physics के लौको बदल सकता है ये मौंग से अपने कमाल के talent की वज़े से दुनिया भर में जाने जाते है और कुछ तो इतने ज़्यादा advance होते है कि बिल्कुल magic की तरह लगते है जिसे कि ये मौंग का अपनी performance की वज़े से पुरी दुनिया भर में famous हो गया इस वीडियो में देखा जा सकता है कि ये मौंग के एक container में बेटकर meditation कर रहा है जो कि एक गरम तेल से भरा हुआ है जब ये वीडियो इंटरनेट पे upload होई थी तब इसे देखकर लोगों के दो तरह की reaction आए कुछ लोगों ने से एक supernatural power मान लिया वहीं कुछ लोग इसके पीछे की mystery जानने की कोशिश करने लगे इस वीडियो में पहली बात notice करने वाली ये है कि जिस तेल में बेटकर वो meditation कर रहा है उसमें किसी भी तरह के bubbles नहीं दिख रहा है जबकि तेल जब जब ज़ादा उबलने लगता है तब उसमें bubbles निकलते है इसका मतलब यह है कि तेल boil नहीं हो रहा है लेकिन फिर नीचे लगी आग का क्या वो भी तो लगातार जल रही है तो इसका जवाब यह हो सकता है कि container की नीचे एक bottom हो सकती है जो की heat को उपर आना से रोक रही है अभी आपके उपर depend करता है कि आप इस पर believe करते हो या नहीं लेकिन यह experiment इतना आसान नहीं होते हैं क्योंकि इन monks का सबसे बड़ा मकसद अपने physical और mental pain से बहर आना होता है आपको इस वीडियो में बताएगा कि इस इंसान ने सबसे आदा हिरान किया हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और इस वीडियो को आगे शेयर करना जिससे और लोगों को भी इन talented लोगों के बारदे में पता चल सके